So hello guys, welcome to my channel Dr gadget. मेरा नाम है डॉक्टर गिरीश। दोस्तों, आपके दिमाग में ये सवाल ज़रूर होगा कि हमने रेंज टेस्ट वाला वीडियो कहाँ गुमा दिया, क्यों नहीं डाल रहे हैं। तो रेंज टेस्ट हमने दो तरीके से किया था, एक तो दो लोगों के साथ मतलब पिलियन के साथ, और दूसरे दिन किया था मैंने अकेले, जिसमें हमने कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं रखा था। हाइपर मोड छोड़ के हमने नॉर्मल स्पोर्ट्स मोड में चलाया था। तो दोनों का रेंज मैं आपको बता देता हूँ। पिलियन के साथ आया था 114 किलोमीटर, और जब मैंने अकेले राइड किया था तो 94 के अराउंड आया था, क्योंकि उसमें मैंने स्पोर्ट्स मोड भी यूज़ किया था। बहुत ही मतलब मॉडरेटली एग्रेसिव उसमें मैंने ड्राइव करी थी। उसमें मैंने कोई भी फ्लाईओवर या ये कोई छोड़ना है ऐसा कुछ भी नहीं किया था। बट मैं इसका वीडियो क्यों नहीं डाल रहा हूँ, इसलिए नहीं डाल रहा हूँ क्योंकि बड़ी बड़ी चीज़ों को ध्यान रखते हुए छोटी सी हमसे एक गलती बोल सकते हैं वो हो गई थी। जब हमको गाड़ी मिली थी, डिलीवर हुई थी, तो हमको लगा कि गाड़ी को प्रॉपरली चेक करके दिया गया होगा, तो उसमें जो गलती थी हमने करी वो है tyre pressure. तो दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले ये बोलना चाहूँगा, अगर आपको गाड़ी मिलने वाली है या मिली है या आज की डेट में भी अगर आप करना चाहें तो वो चीज़ ज़रूर चेक करें, tyre pressure ज़रूर चेक करें। tyre pressure जब हमने टेस्ट किया हमने देखा नहीं और मिस होता गया। तो जब मैं बिलासपुर जा रहा था तो आपने वीडियो में देखा होगा, मैंने पहली बार पेट्रोल पंप में जाके उसमें एयर चेक कराया तो वो बहुत कम निकला।
आता ना भाई, एयर कितना है इसमें? बहुत कम है क्या? अरे साला इतना कम था, ओहो मैं इतने में ही चला दे रहा था।
बहुत कम मतलब 33 PSI होना चाहिए दोनों आगे और पीछे। मेरा आगे और पीछे के जो टायर्स है उसमें प्रेशर था 17-18 PSI, जो कि लगभग आधा था जो रिकमेंडेड है। उसमें हमने दो लोग चलाया, सिंगल भी चलाया, तो बहुत ही ये तो बुरा हुआ, बहुत बड़ी अगर मैं बोला जाऊँ तो ये हमसे इग्नोरेंस हो गया एक तरह से। और हमने ब्लाइंडली फेथ किया कि ओला ने जब डिलीवर किया होगा तो हमको प्रॉपरली एयर फिल करके दिया होगा। और ऐसे नया टायर में पता भी नहीं चलता है कि कितना उसको दबना चाहिए, क्योंकि नया नया अपने को आइडिया नहीं रहता कि कितना दबा हुआ है। तो थोड़ा एक समय के बाद आइडिया हो जाता है देख के कि बहुत कम होने पे आप देख के बता सकते हैं। बट नया टायर था और हमने भी थोड़ा सा ब्लाइंडली फेथ कर लिया, तो इस वजह से जो 114 रेंज आया हुआ है या 94 रेंज आया हुआ है उसको हम सही नहीं मान सकते, उससे ज़्यादा ही रेंज आएगा अगर हम प्रॉपर एयर प्रेशर रखें, क्योंकि प्रॉपर एयर प्रेशर हर गाड़ी में ज़रूरी है प्रॉपर माइलेज, प्रॉपर पावर को यूज़ करने के लिए। तो ये चीज़ हमसे गलती हुई, इसलिए हम उस वीडियो को रिलीज़ करेंगे ज़रूर, बट इस डिस्क्लेमर के साथ करना चाहूँगा। आप लोगों को धोखे में रख के मैं नहीं करना चाहता था उसको रिलीज़। तो आज ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसा ऐसा हुआ था। हम फिर से रिपीट करेंगे रेंज टेस्ट और देखते हैं कितना फ़र्क पड़ता है कम एयर प्रेशर और नॉर्मल एयर प्रेशर में। और इससे ये बात तो पता चल गई दोस्तों कि मिनिमम कितना रेंज देगा जब हम बाकी चीज़ें ध्यान ना रखें तो मिनिमम क्या रेंज देगा दो लोगों में और सिंगल में, ये मोटा मोटा हमको पता चल गया है। और ये मिनिमम अगर 114 है दो लोगों के साथ तो काफ़ी अच्छा है मेरे हिसाब से। और हम प्रॉपर प्रेशर के साथ इसको टेस्ट करेंगे। और हाँ, बिलासपुर जाने के लिए मैंने जो 121 का रेंज निकाला था और 16% बैटरी घर पे जाके बची हुई थी उसके बावजूद, तो वो टेस्ट प्रॉपर एयर प्रेशर में हुआ था। हमने लगभग 28 किलोमीटर उसको वही कम प्रेशर मतलब 17 PSI में चलाया था। 28 किलोमीटर के बाद लगभग पेट्रोल पंप आता है वो, तो वहाँ पे हमने फिल करा के जो बाकी बचा हुआ लगभग 94-95 किलोमीटर है वो हमने प्रॉपर एयर प्रेशर में चलाया है। तो इसलिए हमको रेंज भी शायद अच्छा मिला है। तो मे बी अगर हम शुरू से ही प्रॉपर एयर प्रेशर रखें तो बहुत ज़्यादा रेंज भी मिल सकता है। जैसे बहुत सारे लोगों को अच्छा खासा रेंज मिल रहा है, ट्विटर पे हमने देखा 165 मिल रहा है किसी को, 185 मिला, कुछ लोग जो प्रॉपरली DM वगैरह में बता रहे हैं काफ़ी अच्छे रेंजेस भी मिल रहे हैं। तो 134 से भी ज़्यादा रेंज आपको मिल सकता है ओवरऑल। तो ये आपको बात बतानी थी, ये बात अब आपको क्लियर हो गई है कि हमसे ये थोड़ी सी मिस्टेक हो गई। तो आप इस वीडियो को ऐसे ना देखें कि ये मैक्सिमम रेंज है, हाँ ये मिनिमम रेंज है, या फिर बोला जाए जब चीज़ों को ध्यान ना रखा जाए टायर प्रेशर वगैरह, हमने जो रेंज टेस्ट किया उस हिसाब से क्या आया। और उस रेंज टेस्ट में हमने बीच में काफ़ी सारे बातें करी है गाड़ी के बारे में, उसके परफॉर्मेंस के बारे में, अदर थिंग्स के बारे में, तो उस चीज़ के लिए आप उस वीडियो को देख सकते हैं। रेंज तो मैंने आपको अभी बता ही दिया है जो हमको मिला है। तो इस बात के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं यहाँ पे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So till then take care, bye bye, मिलते हैं जल्दी। और हाँ, अपनी गाड़ी मिले तो एयर प्रेशर ज़रूर चेक कराएं। 33 33 आगे और पीछे दोनों टायर्स में रखने हैं, चाहे एक आदमी बैठे चाहे दो आदमी बैठे, चाहे दो आदमी और सामान रहे, 33 33 ऐसा रखना है। ऐसा कंपनी के हिसाब से मुझे पता चला है। और ब्रांड एम्बेसडर से बात किया तो उन्होंने बताया था 35 से नीचे ही रखना है, उससे ऊपर नहीं जाना है। तो ये चीज़ ध्यान रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।